नारदानंद आश्रम का मैं चेयरमैन स्वामी विद्या चेतन स्वामी नारदानंद आश्रम से बोल रहा हूँ। दीपावली का पावन अवसर हिंदू संस्कृति के अंदर प्रतिवर्ष मनाया जाता है। दीपावली क्यों मनाई जाती है? हमारे राघवेंद्र सरकार मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम चौदह वर्ष के लिए जब वनवास गए और उन्होंने असुरों के ऊपर जो विजय प्राप्त करके अयोध्या लौटे, तो अयोध्या में वो दीपोत्सव के रूप में दीपावली मनाई गई। वास्तव में दीपावली जो है कि प्रसन्नता, असत्य के ऊपर सत्य की विजय, असुरों के ऊपर भगवान की विजय, दशानन के ऊपर राघवेंद्र मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की विजय की खुशहाली का एक प्रतीक जो हम अनादिकाल से हिंदू संस्कृति में हिंदू जगत के हिंदू लोग मनाते हैं। और ये दीपोत्सव जब से प्रदेश के अंदर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री बने तो उन्होंने दो दिन का दीपोत्सव रखा, छोटी दिवाली का भी रखा और बड़ी दिवाली का भी रखा। संत जब राजसत्ता को संभालता है, आज योगी जी शासन और अनुशासन के रूप में, पहले समय में राजा का शासन होता था और महाराजा का अनुशासन होता था। जब जब शासन के अंदर नाना प्रकार की कुरीतियाँ आती थीं, तब अनुशासन शासन को एक दिशा देता था। लेकिन आज उत्तर प्रदेश के लोगों को और भारतवर्ष के लोगों का ये गौरव की बात है कि देश के अंदर, राष्ट्र के अंदर और प्रदेश के अंदर दो संतों ने शासन को भी संभाला है, संभाल रखा है और अनुशासन को भी संभाल रखा है। और इस बार दीपोत्सव अयोध्या के अंदर कई दिनों तक चलने वाला है। जब राम भगवान अयोध्या में प्रवेश किए थे लंका पर विजय प्राप्त करने के बाद, तो उनके आगमन की खुशी में सारे अयोध्यावासी एकत्रित होकर के दीपोत्सव को मनाया और भगवान राम से कहा आप कुछ बोलिए, तो उन्होंने एक ही बात कही, अवधपुरी ममपुरी सुहावनी, उत्तर दिशि वह सरजू पावनी। ये हमारी जन्मभूमि है और जन्मभूमि में रहने वाले लोग सब हमको अत्यंत प्रिय हैं। तो लोग खुशी के मारे बहुत प्रसन्न हुए। तो उनके दाएं बाएं सेना के अंदर दो ऐसे व्यक्ति थे, हनुमान जी और सुग्रीव जी। तो सबसे कहा कुछ मांग लो, अयोध्यावासियों से कहा कुछ मांग लो। दीपावली के पावन अवसर पर लोग मिठाई बांटते हैं, लोग सब कुछ करते हैं, खुशहाली मनाते हैं, पटाखे छोड़ते हैं, लेकिन वहाँ भगवान राम ने कहा अयोध्यावासियों को एक ही शब्द में उत्तर दे दिया, जो आप लोग हो आपसे बढ़कर के प्रिय हमारा प्रिय कोई नहीं है। अवधपुरी ममपुरी सुहावनी, उत्तर दिशिवा सरजू पावनी। सुग्रीव से कहा तुम भी कुछ मांग लो, आ, हनुमान से कहा तुम भी कुछ मांग लो। तो हनुमान जी ने कहा, सुग्रीव ने कहा है हमको एक ही देना हो तो वर दे दीजिए। है सुग्रीव बोले, नीच टाहल घर की सब करियो, प्रभु पंकज बिलो की भव तरियो। छोटा से छोटा काम हमको दे दोगे तो मैं आपके चरणों की सेवा अयोध्या में करता रहूंगा। राजा राम के रूप में आप रहेंगे और सेवक के रूप में मैं रहूंगा। आ हनुमान जी से कहा तुमने बड़ी सेवा की, तुम भी कुछ मांगो। हनुमान जी ने कहा आ, सरकार हमको देना है तो एक ही चीज दे दो, हमको कुछ नहीं चाहिए। अस अभिमान जाए जनि भोरे, मैं सेवक रघुपति पति मोरे। आप मेरे स्वामी बने रहो और मैं आपका सेवक बना रहूं। तो ये दीपोत्सव है जो हम लोग मनाते हैं, ये भारतीय संस्कृति का एक सूचक है। और सब की दीपावली मंगलमय हो, सभी लोगों को दीपावली की खुशहाली हो। और जैसे दीपोत्सव हम मनाते हैं, ऐसे ही सबके हृदय में ज्ञान रूपी दीपक जलता रहे और समस्त हिंदुस्तान के लोग, भारतवर्ष के लोग और जहाँ जहाँ भारतीय हैं सभी लोग इस उत्सव को मनाएं और इस दृष्टि से मनाएं सभी विश्व सुखी हो। सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु। हाँ, कस्य दुख भाव भवेत। ये जो है हमारे हिंदू परंपरा में सभी सुखी हों, सभी निरोग हों, सभी प्रसन्न हों, सभी का परिवार सुखमय हो। ये दीपावली सबके जीवन में एक उल्लास भरे। इन शब्दों के साथ मैं जो अपना चैनल है।